Hello friends, welcome back to my youtube channel आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ SketchUp की बहुत ही ज़्यादा useful trick जो आप अपने project में use कर सकते हैं daily basis पे भी आप use कर सकते हैं आपको एक ऐसी extension बताने वाला हूँ जो आपको आपने system में install करके रख लेनी चाहिए जो आपकी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है तो पहले बता देता हूँ कि actual move extension है क्या और उसको हम कब use करेंगे for example मालो मेरे पास कोई project है मैं control press करके या फिर shift press करके objects को ऐसे select कर रहा हूँ यह मैंने multiple selection यहाँ पे किया उसके बाद गलती से बाहर click हो गया और वो मेरा selection हट गया उसके बाद मैंने कोई दूसरे selection किया हट गया बहार अब मैं चाहता हूँ कि मैं उन selection को वापिस ले के आपाऊं क्योंकि undo करने से तो आएगा नी तो वो selection को मैं दुबारा से ले के आना चाहता हूँ तो इसके लिए मुझे एक extension डाउनलोड करने पड़ेगी जिसका नाम है आपका selection memory आपको जाना है extension realizing एक्स्टेंशन वेरहाऊस में extension वेरहाऊस में जाके आपको यहाँ पर टाइप करना है selection memory गया है selection memory जैसे आप यहां पर टाइप करते हो तो यहां पर आपके पास एक selection memory के नाम से extension आएगी, आपको उस पे click करना है, तो अब आप यहाँ पे देखोगे, तो यह क्या करेगा, last file selections को आपको वापिस recover करने में help करेगा, तो यहाँ पे भी देख सकते हो, selection आपका last file ता है, इसके लिए आप इसे install करें, जैसे आप install करेंगे, अब आपने जो selection लिया था, अगर आपको वापिस लेके आना है, तो आप edit पे जाए, तो यहाँ पे आपको एक option मिलेगा, cycle previous selection, आप इस पे click करें, तो जो आपका previous selection था, वो आपका वापिस आजाएगा, अब इसके लिए आप एक shortcut भी assign कर सकते हो, ऐसी depress करोगे, तो previous selection आजाएगा, कि यह select किया था, फिर यह select किया था, फिर यह select किया था, फिर यह आएथा, जो only 5 selection को record करेगा, तीन step हो गए है, यह 4 step, यह 5 step और वापिस आपका यह आजाएगा, clear है, तो ऐसे करके आप selection memory को याद कर सकते है, इतना complicated अगर आप यहां से select करते हो, और गलती से आपसे कहीं और select हो जाए, यहां से तो आप plus minus कर सकते हो, बट गलती से बाहर click हो गया, तो आप depress करके last selection का आपका वापिस लेके आ सकते हो, और वहीं से फिर आप continue कर सकते हो, clear है, यह आपका edges में भी काम आता है, इवन आपका, आपका faces पे भी काम आता है, कि आपने 5 faces select किये, बाहर click किया, आप depress करोगे तो 4 हो है, फिर AK करके आप कम कर सकते हो, यहां से, previous selection पे आप AK करके जा सकते हो, तो यह होता है आपका इस तरीके से, और इसको कैसे use कर सकते हो, मालव आपने drag करके selection को यहां पे select किया, फिर drag करके इस selection को select किया, फिर drag करके इस selection को select किया, अब अगर आप depress करोगे, तो वो last selection पे दुबारे ले जाएगा, दुबारे से वो selections पे आपका जा सकता, तो पांच जो most last के जो आपके पांच वो है selections वो इसको memory को याद रखे और वाकिस आपको जाने में help करेगा तो काफी useful आपकी ये extension है जिसको आपको download कर देना चाहिए क्योंकि ये बिल्कुल free है तो आपको अभी क्या भी ये download कर लेना चाहिए तो आशा करतो वीडियो अच्छी लगिया अगर वीडियो अच्छी लगिए अगर वीडियो अच्छी लगिए प्लीज वीडियो को like करे share करे comment करना ना आपको ने तेंगी स्वेश्ट रोग सेखते हैं